अस्सलाम वालेकुम। आज का जो हमारे पास लेक्चर है वो है Rectangular matrix. एक ये हमारे पास टॉपिक है, ये क्वेश्चन आप कह सकते हैं। दूसरा क्वेश्चन है हमारे पास Square matrix, ओके, और थर्ड वन है आपके पास null matrix. इन तीनों का कॉन्सेप्ट जो है वो हम पढ़ेंगे आज के लेक्चर में। तो इन्हीं डेफिनेशन से मैं आपको प्रूव करूंगा कि ये आपके पास Rectangular matrix कौन सा होता है, Square matrix कौन सा होता है और null matrix कौन सा होता है, ठीक है। नल और जीरो भी इसको कहते हैं, ठीक है। तो इससे पहले जो है मैट्रिक्स, रोज और ये कॉलम मैट्रिक्स कौन से होते हैं, मैट्रिक्स का कॉन्सेप्ट, ये सारे लेक्चर जो हैं वो मैंने दिए हुए हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम Rectangular matrix को स्टार्ट करेंगे कि ये क्या चीज़ है। इसको पढ़ेंगे तो इसकी एग्जांपल्स पास से लिख के मैं आपको समझाऊंगा कि ये क्या चीज़ है। Rectangular matrix, सबसे पहले इसकी डेफिनेशन हम पढ़ेंगे तो हमें बात समझ आएगी। अ मैट्रिक्स ऑफ आर्डर, ठीक है, आर्डर के बारे में भी मैंने आपको पहले वाले लेक्चर में बताया हुआ है कि आर्डर कैसे लिखते हैं। M by n is called a rectangular matrix if m not equal to n। अब देखिए पिछले लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि m जो है वो नंबर ऑफ रोज को शो करता है और n जो है वो नंबर ऑफ कॉलम को शो करता है, ठीक है। ये आपको पता होना चाहिए, तब जाके आप इसको प्रूव कर सकते हैं। तो m by n यानी कि m और n, number of rows not equal to number of columns, यानी कि आपके पास जब नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम्स आपस में बराबर आ जाते हैं तो फिर आपके पास ये Rectangular matrix नहीं रहता। तो ऐसे मैट्रिक्स जिनमें रोज की तादाद और कॉलम की तादाद जो है वो आपस में बराबर ना हो, वो Rectangular matrix है। फर्ज करते हैं आपके पास एग्जांपल मैं आपको देता हूँ, a is equal to, ठीक है, ये देखिए ये 2, ये आपके पास आ जाएगा 3, ये अब देखिए ये रेक्टेंगुलर है, क्यों? इसलिए इसकी R1 1 और ये R2 दो रोज हैं और इसका जो कॉलम है वो C1, यानी कि नंबर ऑफ ये m not equal to n, ठीक है, ये आपके पास रोज हैं और ये आपके पास कॉलम को शो करता है n, ठीक है, ये आपस में बराबर नहीं है तो इसको हम क्या कहेंगे, ये Rectangular matrix है। फर्ज करते हैं एक एग्जांपल और ले लेते हैं, b is equal to आपके पास आ जाता है 2 3 4, ये 6 3 1, ये फॉर एग्जांपल। अब यहाँ पे देखिए आपके पास ये R1, ठीक है, रो और कॉलम का कॉन्सेप्ट मैंने आपको बताया हुआ है अपने प्रीवियस लेक्चर्स में। तो ये आपके पास R2, ये R1 और ये R2, ये आपके पास है C1, ये C2, ठीक है, और ये आपके पास C3 यानी कॉलम 3। अब देखिए इसमें कॉलम्स की तादाद कितनी है, 3, और रोज की तादाद क्या है, 2 है। तो हम कह सकते हैं कि m not equal to n, यानी कि r जो है रोज वो कॉलम्स के बराबर नहीं है, ठीक है। तो ये इस तरह का जो आपके पास मैट्रिक्स आएंगे, यानी कि कोई भी मैट्रिक्स है, ठीक है, फर्ज करते हैं आपके पास ये C आ जाता है, C is equal to ये 2। अब यहाँ पे आप कंफ्यूज हो सकते हैं कि ये इसमें एक ही एंट्री है, अब ये Rectangular matrix नहीं है क्योंकि इसकी आर भी एक है और इसका कॉलम भी एक है, ठीक है। इस तरह का मैट्रिक्स आ सकता है तो उसको आप रेक्टेंगुलर में शामिल नहीं कर सकते, क्योंकि बेसिक कॉन्सेप्ट उसका ये है कि नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम्स जो है वो आपस में बराबर नहीं होने चाहिए, तो ऐसे मैट्रिक्स को हम Rectangular matrix कहेंगे, ठीक है। तो इसके अलावा दूसरा कॉन्सेप्ट जो है वो हम लेंगे Square matrix, यानी कि आपके पास Square matrix जो है वो कौन से होते हैं, ठीक है ना। ये हमने अभी जो पढ़ा है ये Rectangular matrix के बारे में हमने पढ़ा है, ठीक है। अब दूसरा है Square matrix, ठीक है। Square matrix कौन सा, इन अ Square matrix, एक Square matrix वो होगा the number of रोज, जिसमें नंबर ऑफ रोज m, ठीक है, of rows is equal to the number of columns, यानी कि मैं इसको लिख सकता हूं m is equal to n, यानी कि number of rows equal to number of columns के बराबर होंगी तो वो आपके पास Square matrix होगा, अदरवाइज वो Square matrix नहीं होगा। अगर नंबर ऑफ कॉलम्स और नंबर ऑफ रोज आपस में बराबर नहीं होती तो फिर वो रेक्टेंगुलर हो जाएगा, वैसे भी स्क्वायर नहीं होगा। इसकी हम एग्जांपल लेते हैं, फर्ज करते हैं a is equal to 2 3 6 8। अब देखिए ये आपके पास R1, ये आपके पास R2, ये आपके पास C1 और ये आपके पास C2। देखिए इसकी एंट्रीज जो देखें वो देखिए m is equal to n का कॉन्सेप्ट जो है 2 is equal to 2, ठीक है, यानी कि 2 बाई 2, ठीक है, इसका आर्डर है, यानी कि दो रोज हैं और दो कॉलम हैं। कॉलम और रोज आपस में जब बराबर होंगी तो वो आपके पास Square matrix होगा। फर्ज करते हैं ये आपके पास बी मैट्रिक्स है, जो पहले मैंने आपको बताया ये 3। अब देखिए ये इसकी R1 है और इसका जो है C1, ये आपके पास Square matrix है क्योंकि इसका जो आर्डर है 1 बाय 1, यानी कि columns rows is equal to column के बराबर है। तो कॉलम Square matrix वो होगा जब आपके पास उसकी रोज और कॉलम्स आपस में बराबर होंगे। फर्ज करते हैं 3 रोज आ जाती है तो 3 ही कॉलम होने चाहिए, अगर 3 रोज आ जाएंगी 2 कॉलम्स होंगे तो वो फिर रेक्टेंगुलर होगा, स्क्वायर नहीं होगा। तो columns is equal to rows आपस में बराबर होंगी तो वो आपके पास Square matrix होगा। अब थर्ड वन हमारे पास जो कॉन्सेप्ट है उसको हम पढ़ेंगे तीसरी डेफिनेशन वो ये है कि null matrix, एक मैट्रिक्स नल कौन कब होगा या Zero Matrix भी इसको बाज़ औक़ात कहते हैं। तो स्क्वायर और Rectangular, Square matrix भी नल हो सकता है और Rectangular matrix भी नल हो सकता है, क्योंकि नल का कॉन्सेप्ट अलग है। मैट्रिक्स हुज are entries, उसके सारे एलिमेंट्स, उसकी सारी एंट्रीज, उसके सारे जो उसके अंदर जो एलिमेंट्स हैं या एंट्रीज हैं और जीरो, सब जीरो के बराबर होंगे, is called a null matrix. अब देखिए null matrix में ये बाउंड नहीं करता कि वो आपके पास दो रोज दो कॉलम होनी चाहिए, Square matrix हो कोई भी मैट्रिक्स हो जिसकी एंट्रीज जो है वो सारी जीरो हों, वो आपके पास नल में। इसके हम एग्जांपल लेते हैं, फर्ज करते हैं कि इसके आपके पास एग्जांपल है ए is equal to, ठीक है, ये आपके पास आ जाएगी ए is equal to, फर्ज करते हैं इसकी, ये आपके पास मैट्रिक्स है, ये जीरो, ये भी जीरो, ये भी जीरो, ये भी जीरो, यानी कि सारी एंट्रीज, बेशक कॉलम दो हैं, रोज भी दो हैं, Square matrix है, लेकिन इसकी सारी एंट्रीज जो है वो इक्वल टू जीरो के बराबर है, ये null matrix है। उसके बाद b is equal to फर्ज करते हैं आपके पास 0 0 0, ये आपके पास आ जाएगा 0 0 0। अब देखिए यहाँ पे दो रोज है, तीन कॉलम्स है, ये रेक्टेंगुलर है लेकिन सारी एंट्रीज जीरो है, तो ये null matrix होगा, ठीक है। फर्ज करते हैं आपके पास c is equal to ये, तो ये भी इसकी सारी एंट्रीज जो है वो इक्वल टू जीरो है, तो ये भी आपके पास null matrix होगा। तो ये आज के लेक्चर में हमारे पास था Rectangular matrix का कॉन्सेप्ट, Square matrix और null matrix. तो Rectangular matrix वो मैट्रिक्स होता है जिसकी नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम्स आपस में बराबर ना हो। Square matrix वो होगा जिसमें number of columns equal to number of rows हो, और थर्ड null matrix वो होगा जिसकी तमाम एंट्रीज जो है वो जीरो के बराबर हो, तो वो null matrix होगा, ठीक है।